तो हेलो एवरीवन, Relationship Manager भी जो है वो सेल्स टीम का एक पार्ट होता है, आप ऐसा कह सकते हो, क्योंकि Relationship Manager को भी जो है सेल्स करना होता है। और जैसा कि आपको पता है कि जो सेल्स में होते हैं, हर एक प्राइवेट बैंक के ब्रांच में सेल्स की एक टीम होती है, चाहे वो तीन लोगों की हो या पाँच छः लोगों की हो, और हर एक ब्रांच में रिलेशनशिप मैनेजर्स भी होते हैं, ठीक है। तो दोनों के काम जो है ऑलमोस्ट सिमिलर ही होते हैं, लेकिन फ़र्क होता है कुछ चीज़ों का। जैसे कि एक सेल्स एग्जीक्यूटिव या जो सेल्स ऑफिसर होते हैं, उनका काम होता है कि जो बैंकिंग प्रोडक्ट्स हैं उनको उनको सेल करना, मतलब कि न्यू कस्टमर्स को ऐड करना। और जो बैंकिंग का प्रोडक्ट है जैसे कि करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट हो गया, उसके बाद क्रॉस सेलिंग हो गई, तो क्रॉस सेलिंग में बहुत सारे अदर जो बैंकिंग प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि इंश्योरेंस वगैरह, लोन हो गया, अनदर जो भी प्रोडक्ट्स हैं बैंकिंग के वो सब। तो जैसे करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट बहुत टाइप के होते हैं, जैसे नॉर्मल एक दस हज़ार का भी होता है, पंद्रह हज़ार का, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, तो तरह तरह के अकाउंट होते हैं जो कि मिनिमम मंथली एवरेज बैलेंस जो कि मेंटेन करना होता है। अब वही अगर आप रूरल एरियाज में जाओगे, जैसे कि छोटे शहरों में या गाँव में, तो वहाँ क्या है कि मिनिमम ट्वेंटी फाइव हंड्रेड या फिर फाइव थाउजेंड वाला अकाउंट होता है स्टार्टिंग का, ठीक है। तो ये सारा चीज़ जो है मोस्टली जो सेल्स एग्जीक्यूटिव होते हैं या सेल्स ऑफिसर जो होते हैं, ये मोस्टली वो लोग करते हैं। लेकिन वहीं पे अब दो लाख, चार लाख, दस लाख वाला जो अकाउंट है, जो मिनी, ये मिनिमम बैलेंस वाला अकाउंट है, ठीक है, तो इसको ये बड़े अकाउंट के कैटेगरी में आता है। तो ये सारा जो है ये हैंडल करते हैं Relationship Manager. अब जाहिर सी बात है कि अब कोई हाई वैल्यू वाला क्लाइंट है तो उसको एक नॉर्मल सेल्स एग्जीक्यूटिव जो है उस तरीके से मतलब रिलेशनशिप मेंटेन नहीं कर पाएगा, क्योंकि एक हाई वैल्यू वाले कस्टमर से रिलेशनशिप बिल्डअप करने के लिए आपको एक कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए बैंकिंग प्रोडक्ट्स की, आप जिस बैंक में हैं, और वो Relationship Manager को बहुत अच्छे से उसके लिए ट्रेन किया जाता है। और Relationship Manager जो है वो एक अच्छी पोस्ट भी होती है। अगर आप कंपेयर करोगे सेल्स एग्जीक्यूटिव या सेल्स ऑफिसर जो है, तो वो सेल्स की स्टार्टिंग पोस्ट होती है, और Relationship Manager एक अच्छी पोस्ट है, ठीक है, उसमें एक अच्छी सैलरी भी मिलती है। उसके बाद कुछ Relationship Manager जो है सिर्फ क्लाइंट्स के साथ ही काम करते हैं, और कई बार ऐसा होता है कि कुछ Relationship Manager को एक लिस्ट दे दी जाती है कस्टमर्स की, ठीक है, तो उनके साथ जो है उनको अपना रिलेशनशिप बिल्डअप करना होता है, मेंटेन करना होता है, और उनसे जो है उनको बिजनेस लेना होता है बैंक के लिए। और मैं एक ख़ास बात बता दूं कि जो रिलेशनशिप मैनेजर्स होते हैं तो सेल्स एग्जीक्यूटिव या सेल्स ऑफिसर जो हैं उनसे एक डिफरेंस ये होता है कि Relationship Manager को हाई वैल्यू वाले जो कस्टमर्स हैं तो उनसे बिजनेस लेना होता है, या अकाउंट ओपन करवाना हो गया बोल लो, या फिर आप इन्वेस्टमेंट लेना हो गया। तो हाई वैल्यू कहने का मतलब है कि दो लाख, पाँच लाख, दस लाख वाले जो अकाउंट है, बीस लाख वाले, या फिर बीस लाख का इन्वेस्टमेंट, जैसे कि किसी भी चीज़ में बैंकिंग के किसी भी प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करवाना, चाहे वो एफ डी हो या किसी और चीज़ में इन्वेस्टमेंट हो, दस लाख, बीस लाख, तीस लाख, पचास लाख का इन्वेस्टमेंट, तो ये सब बड़ा जो मतलब वैल्यू, जो बड़े वैल्यू वाले जो कस्टमर्स होते हैं, ठीक है, हाई नेटवर्क वाले जो कस्टमर होते हैं, तो उनको हैंडल करना जो है वो एक Relationship Manager का काम होता है। उसके साथ में जो है मतलब ब्रांच के अंदर भी उनका काम होता है, जो बैंकिंग सॉफ्टवेयर्स है उनमें जो है जो कस्टमर्स है, ब्रांड है, उनका डाटा को मतलब कि मेंटेन रखना, मेंटेन करना, उसके बाद जो है तो उसको देख करके उसके अकॉर्डिंगली ही सब मतलब सारे कस्टमर्स को जो भी डेटा है उसको टाइम टू टाइम चेक करते रहना ताकि उनको पता चले, एक अपडेट रहना, ठीक है, ताकि उनको पता चले कि किस कस्टमर्स का कितना बैंक में मतलब कि इन्वेस्टमेंट है या फिर क्या बिजनेस है उसका, तो वो सारा कुछ को देखना और उसके बाद न्यू कस्टमर्स को भी हाई वैल्यू वाले कस्टमर्स को ऐड करना, ये सारा काम जो है ये एक Relationship Manager का होता है। और उसके लिए अगर आप डायरेक्टली Relationship Manager के पोस्ट पे जा रहे हो तो फिर उसके लिए प्रॉपर ट्रेनिंग होती है, या फिर जिनका एक्सपीरियंस है कि आप नीचे से मतलब कि होकर के आ रहे हो तो उसके पास ऑलरेडी कस्टमर्स का जो है एक मार्केट बना हुआ होता है, ठीक है, तो उनके लिए उतनी परेशानी नहीं होती है। लेकिन एक रिलेशनशिप के एक Relationship Manager जो है उसके अंदर कुछ ऐसी क्वालिटीज़ है जो होनी चाहिए, जैसे कि कम्युनिकेशन स्किल्स उसका काफ़ी अच्छा होना चाहिए एक Relationship Manager का, क्योंकि जब आप हाई वैल्यू वाले कस्टमर्स को ऐड कर रहे हो तो आप जिस भी प्रोडक्ट के बारे में बता रहे हो तो उसे बताने के लिए आपके पास सबसे पहले उसकी कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए, कन्विंसिंग स्किल्स जो होती है वो होनी चाहिए, आप अच्छे से एक्सप्लेन कर सको। या फिर एक लाइन में अगर कहूँ Relationship Manager मतलब कि आरएम के बारे में, तो वो एक ऑलराउंडर टाइप का होता है जिसको कि कस्टमर हैंडलिंग हो गया, उसके बाद जो मार्केटिंग हो गई, मार्केटिंग या फिर सेल्स कह लो, ठीक है, वो हो गया, फाइनेंशियली एडवाइजरी हो गई, ये सारा कुछ जो है उसको पता होना चाहिए। आप वो जिस भी बैंक में है, एक Relationship Manager को बैंक के सारे प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के बारे में सारी जानकारियां होनी चाहिए। तो इस तरीके से जो है एक Relationship Manager का वर्क होता है, जो कि आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में Relationship Manager है तो वो थोड़ा सा मुश्किल ये रोल होता है Relationship Manager का, ठीक है। और, और अगर बैंकिंग सेक्टर में है, स्पेशली मैं प्राइवेट बैंक के बारे में बात करूँ तो डे टू डे जिस तरीके से एक सेल्स एग्जीक्यूटिव या सेल्स ऑफिसर का वर्क होता है, ऑलमोस्ट कह लो कि उसी टाइप का सेम वर्क होता है एक Relationship Manager का, मगर एक पोजीशन की फ़र्क होती है और कुछ चीज़ें जो होती है उसकी वो अलग होती है, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। तो इस तरीके से होता है एक Relationship Manager का रोल, जो प्रोफाइल, जो जॉब, जो टारगेट्स होते हैं। अब और अलग-अलग बैंकों में अलग-अलग टारगेट्स होते हैं, ऐसा नहीं है कि इस बैंक में अगर 10-15 अकाउंट का टारगेट है तो अगले में भी मतलब 10-15 का ही होगा। अलग-अलग बैंकों में अलग-अलग टारगेट्स होते हैं, किसी में 12, किसी में 15, किसी में 20, तो इस तरीके से एंड अकॉर्डिंग टू एक्सपीरियंस। और आपने एज अ फ्रेशर आरएम की पोस्ट पर ज्वाइन किया है, ठीक है, बहुत लोगों का होता है, तो ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग में ही बहुत ज़्यादा जो है आपको टारगेट दे दिया जाएगा, वो धीरे धीरे जो है वो इंक्रीज होता है। तो इस तरीके से जो है एक आरएम का वर्क होता है, लेकिन हाँ ये है कि थोड़ा मुश्किल होता है आरएम का काम। तो इस तरीके से जो भी काम था वो मैंने आपको बता दिया है, वो सेल्स से लेकर के जो ऑपरेशन तक का, मतलब ब्रांच के अंदर का भी उनका काम होता है, तो वो भी मैंने आपको बता दिया। तो ये एक रोल, एक प्रोफाइल होता है, ओवरव्यू एटलीस्ट आपको पता चल गया होगा कि क्या रोल या क्या प्रोफाइल होता है एक Relationship Manager का, ठीक है। उसके अंदर में वो सारी स्किल्स होनी चाहिए और उसके साथ साथ में कंप्लीट नॉलेज भी होनी चाहिए कि आप वो जिस भी बैंक या ब्रांच में है। तो I hope कि जो भी मैंने आपको बताया है वो आपके समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपका है तो आप वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। और अगर किसी और चीज़ पे या किसी और Job Profile पे आपको वीडियो चाहिए या किसी अदर टाइप की बैंकिंग से रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए तो आप वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगा उस पर वीडियो बनाने की।
और ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में वो भी कमेंट करके बता सकते हो। और अगर न्यू हो चैनल पे तो चैनल को SUBSCRIBE करना, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।